पूरे दिन चलते रहेंगे जिसके नक्षात्र स्वामी सनी देव है आज के जनमे जातत, सुन्दर, सांत प्रवरित्ती वाले, माता फिता के भक्त, ब्राम्भनों और देवताओं का आदर और पूया करने वाले, धर्म को मानने वाले, बुद्धिमान, धन और एस्वरे से युथ होते हैं ऐसे जातक विश्वास पून पदों को फ्राप्त करने वाले, अपने कारियों में निपून, सबके द्वारा सम्मानित होते हैं मगर जरासी बात पर चिंतित हो जाते हैं, विशम पर इस्थितियों में साहसी तरीके से सामना भी करते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, सनी और चंद्रमा की इस्थिति अन्पूल रही तो पून सफल होंगे आज चंद्रमा की युती रहू के साथ करकराशी में बनी रहेगी, परंतु नक्षतर सनी का फूरे दिन कायम रहेगा जिससे मेनद करने की प्रवरित्ती बढ़ेगी, प्रतिनिधित करने का मौका मिलेगा काम करने में सहयोग और रचनात्मक प्रवरित्ती बनी रहेगी साथ ही मंगल और गेतु की सब्तम दिष्टी पढ़ने से कारेच्षेत में देड़ विश्वास और सकारात्मक पहल कायम रहेगी जिससे सफलता सुनिश्चित होगी साथ ही साथ ब्रिहस्पति की नवम दिष्टी चन्द्रमा पर पढ़ने से बिभागी सहयोग और सकारात्मक पहल ना कायम रहेगी जिससे कारेच्षेत में विकास होगा और उत्थान की प्रवरित्ती जारी रहेगी मगर राहू और चन्द्रमा की यूती होने से कभी कभार समय समय पर मन में नकारात्मक विचारों का उठना भी संभावित है अपने सामान के प्रति सचेत रहें और वाहन सावधानी से चलाएं मेश राशी के जात्मों के आदमिश्वास और कारेच्षमता में ब्रिद्धी होगी रुके हुए काम संबन होंगे चन्द्रमा का अपने राशी में होना बौधिख चमता के इस्तेमाल में सहायक होगा अपने कारे चेतर में निर्धारित और देशे के प्रति मानसिकता बनी रहेगी बहुत दिनों से सोचे हुए कारे पूरे होंगे आठिक लाव सामाने रहेगा मगर मन का अंतरदंद, माता के स्वास की चिंता मानसिक तालमेल में कमी और याद दास्त का प्रभावित होना और मानसिक दुष्चिंता संभावित है साजेदारी आज आप के लिए लाधायक रहेगी बिद्यातियों के लिए आज का समय अनिकूल होगा सैच्छरी कारियों में सफलता मिलेगी और मांगली कारेक्रमों के लिए आज का दीन अनिकूल रहेगा ब्रिष राशे के जात्कों के प्रयासों में सुधार होगा और उर्जा आस्तर बढ़ा रहेगा चंद्रमा के करक राशी में होने से कारेच्छित में सुधार मिलेगा बौधिक शम्ता में बृधियोगी और ब्यावसाई गतिधियों के प्रयास अनुकूल रहेंगे सरकारी कामकाज पूरे होंगे शासर सत्ता का सहयोग बना रहेगा मगर अपने विभागी अधिकारियों के सहयोग में कमी संभावित है मेहनत करने की सकारादमत भावना बिक्सित होगी और संतान संबंधी सुखत समाचार मिल सकता है नीजी निवेश के संबंध में लिये गए निरणे अनुकूल रहेंगे विद्याथियों के लिए आज का समय अनुकूल है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा साथ ही अपने सामान के प्रतिसा चेत रहें मिर्तुन दासिके जात्कों के लिए उच्छ बौधिक छमता और अजड़ आत्मिश्वास बना रहेगा कारेश्यर में साकारात्मा प्रिरणा मिलती रहेगी और आठिक मामलों में सफल रहेंगे नई कार्योजनाओं के प्रस्ताओं भी सामने आएंगे साकारात्मा पहल जारी रखे अचानक आठिक लाव संभव है साजेदारी के कामों में सहयोग मिलेगा मगर आठिक निरणे लेने में सावधानी बरते नौकरी करने वाले करमचारियों को सकारात्मा प्रिरणा मिलती रहेगी अध्यान अध्यापन में उचित सहयोग काईम रहेगा सामाजिक मान पपिष्ठा में बिद्धी होगी मगर पारिवारिक संब्धनों के साथ ही स्वास पर भ्यान देना चाहिए और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा करक राशी वाले जात्मों को धैर्यों और सायम से काम लेना चाहिए वाणी की सौम्यता बनाए रखें अत्यधिक ग्रस्ता और जिम्मिदारी के साथ मानसिक क्रिया सीलता और तर्क करने की प्रभृत्ती भी विक्सित होगी सहकर्मियों के साथ तालमेल बिठा कर काम करें सासर सता वाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा अतिरिक तार्थिक लाव संभवय मगरस्वा संबनधी संवेदन सीलता और पारिवारिक तालमेल में कमी और तात्कालिक नकारात्मक बिचावों का पैदा होना भी संभावित है विद्ध्यात्यों को सिक्षा प्रत्योगता में सफ़वता मिलेगी प्रयास जारी रखें वैवाहिक मामले अनकूल रहेंगे साथ ही अपने सामान के प्रति सचेत रहें और वाहन चलाने में सावधानी बनाए रखें सिंग राशी वाले जात्कों को अनावस्यक भागदोड मानसिक उत्तेजना भ्रम का उतार चड़ाव और सुख संसाधनों पर अनावस्यक खर्चावाला मिलाजूला समय रहेगा मकर मानसिक रूप से अपने आपको देड़ प्रतिग्या और उर्जावान महसूस करेंगे हलाक कि कारी ओजनाओं की साथ तक पहल जारी रहेगी रुके हुए काम भी संपन्न होंगे अधिकारियों का सहयोग और सकारात्मों प्रेरणाव मिलता रहेगा मगर वाद विवाद और न्यायाले संबंधी कारे वाही से बचें आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल है सिक्षा प्रद्योगिता में सहयोग मिलेगा सफल महसूस करेंगे और छोटी यात्रा या प्रवाज संभावित है साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं कर्ण्यारास के जातों के लिए आज का समय कारे चेत्र को विक्सित करने संबंदित मामलों में निवेश और योजनाओं में आथिक लाभ और उसको ब्यवस्तित करने के प्रतिक एंदित रहेगा हलाकि ब्यापारिक लेन देन में सावधानी अपेक्षित है रचनात्मक पहल जारी रहेगी और कारी योजनाओं के लाभ दाई आउसर सामने आएंगे संबंदित मामलों में यात्रा भी संभावित है साजेदाजी के प्रस्ताओं में मिद्र वस्त्वयोग्यों की भूनता भी लाभ दायक रहेगी ब्यावसाइब प्रतिश्था में विध्भी होगी और आठीक पक्ष मजबूत रहेगा विद्यात्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक रहेगा और वैवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे तुला राशी वाले जात्मों को व्यावसाई प्रतियस्वर्धा में लाव मिलेगा और नीजी निवेश के प्रस्ताव सामने आएंगे कारिष्षेत्र में चली आ रही दुविदा पूर्ण इस्तिती संभावित है मगर नई कार्योजनाओं में उपलब्धी हासिल होगी और संबंदित मामलों में यात्रा भी संभावित है आर्थिक लाव के नए अउसर सामने आएंगे और मात्री पक्षिस से सहयोग जारी रहेगा साजेदारी के कामों में आपके प्रयास आर्थक होंगे मगर भी भागी करमचारियों से साधानी अपेक्षित है महत्पूर निर्णे लेने में अधिकारियों का हस्ता चेप संभावित है अध्यान अध्यापन के लिए आज का दिन अनिकूल रहेगा और स्वास संबंदित संतुष्टी महसूस होगी ग्रिश्चिक राशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन कामों में रुकावट और दुविगा पुर्णमान सिक्ता के बीच लगा रहेगा मगर कारेच्ष्ट के बिकास के प्रतिवर्जा केंदित होगी और नई कारियों अजनाओं को लागू करने में सफल रहेंगे रचनात्मक प्रयाज सफल होंगे संमधित मामलों में प्रति नित्र करने का मौकाम मिलेगा और यात्रा संभावित है आठिक लाग सामान रहेगा संतान संमध्धी चिंता में रहात मिलेगी मगर नीजी कारियों में रुकावट या बाधा का संकेत मिलता है शिक्षा प्रत्योगिता में सफर्ता संभावित है, नीजी संबंद प्रगाड होंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा धनुरासिवाले जात्कों को स्वास संबंदी सावधनिया रखनी चाहिए आज का दिन अनावशक यात्रा मानसिक तनाव और भ्रमात्म के स्थिति वाला संभावित है मगर कारेच्षेत की संतुष्टी बनी रहेगी और सहयोग मिलता रहेगा नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें साषन सत्ता और अधिकार्णियों का सहयोग सामील होगा आर्थिक लाग सामान गएगा संबंधित मामलों में यात्रा का योग बना हुआ है धार्मिक वावना बलवती होगी और देवदर्शन के योग बनते हैं विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा है सफलता संबावित है और वाहन सावधानी से चलाएं मकर राशी वाले जात्कों को कारेच्छेतर में सुकून मिलेगा और प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी अपनी कार्यों जनाओं को और बहतर धन से प्रस्तुत करने के लिए प्रेणा और साहीयोग मिलता रहेगा साथ ही पारिवारिक दायत की पूर्टी में मन लगेगा छोटी यात्रा या प्रवास का योग बना हुआ है पारिवारिक सघस्यों पर खर्च की उमीद बनती है आठिक लाव की गति सामानी रहेगी साजे तारी की प्रस्ताव लावधायक रहेंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा प्रयास जारी रखें और स्वास सम्बंधी जटिलताओं पर आवसक साउधानी बनाई रखें साथ ही वाहन साउधानी से चलाएं कुम्ब राशिवाले जात्कों को मानसिक दबाव महजूस होगा और नकारात्मक बिचादों का उचना संभावित है हलाकि काम काज पूरे होंगे और कारेच्षेत में निरंतरता बनी रहेगी सासन सत्ता बाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा मगर कारेच्षेत के आवसक संसाथनों में खर्च का संकेत भी मिलता है साजेदारी लाफदायक रहेगी आठीफक सामान रहेगा वैवाहिक प्रस्तावों के लिए आज का दिन अनुकूल है विद्याथियों को महनत करनी पड़ेगी मगर कुछ काम में नकारात्मक लोगों से दूरी बना कर रखे वाद विवाद और नियायाले संबंदी कारियों से परहेच करें साथ ही स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं मीन रासी वाले जात्मों को आज भी सावधान रहना चाहिए बिरोधी पक्ष सकरी रहेंगे किसी मामले में साजिस के सिकार हो सकते हैं आवसक सावधानी बरकरार रखे महत्पुर्ण योजनाओं की दूपरेखा किसी से साजान ना करें हाला कि कार्योजनाओं की निरंतर्ता बनी रहेगी नए प्रस्तावों के लिए आज का दिन उचित होगा महत्पुर्ण निर्णे लेने में सावधानी बरते हैं आठिक मामलों में सहयोग बना रहेगा संतान संबंदी चिंताओं में रहात मिलेगी विद्यात्यों के लिए आज का दिन दुवधापून बना रह सकता है और स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमाशिवाए